अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। अच्छा भाई बच्चों, आज का मेरा टॉपिक है चैप्टर नंबर वन का Data Representation का। अच्छा, Data Representation चैप्टर हमारा कंटिन्यू चल रहा है। Data Representation का जो मेरा आज का टॉपिक है उस चैप उस टॉपिक का नाम है कि मेजरिंग द कंप्यूटर मेमोरी। हाँ, मेजर या मेजरिंग कंप्यूटर मेमोरी, कैसे कंप्यूटर की मेमोरी को आप मेजर करते हैं, ठीक है, मेजरिंग कंप्यूटर मेमोरी, ठीक है, जिसको हम डेटा स्टोरेज के नाम से भी जानते हैं। कुछ लोग कहते हैं कि भाई डेटा कैसे कंप्यूटर में स्टोर होगा, ठीक है, डेटा स्टोरेज भी कह सकते हैं, या आसान अल्फाज में इसको हम ये कह सकते हैं कि how to calculate the computer memory, computer की मेमोरी को हम किन किन यूनिट से जानते हैं, ठीक है। तो ये मेरा आज का टॉपिक है। आइए जी स्टार्ट करते हैं। बच्चों, कंप्यूटर मेमोरी को स्टोर करने के लिए वी हैव डिफरेंट यूनिट्स, हमारे पास कुछ डिफरेंट यूनिट्स होते हैं। आइए सबसे छोटे यूनिट से स्टार्ट करते हैं। तो हम बेटा छोटे से लार्ज यूनिट पे जाएंगे, तो मैंने एरो बना दिया from small to large unit, सही है, from small to large unit, ठीक है। तो जो भी ऊपर लिखा होगा वो स्मॉल होगा, जो भी नीचे लिखा होगा वो उससे बड़ा यानी कि लार्ज होगा। बच्चों सबसे छोटा, सबसे छोटी मेमोरी यूनिट आपके पास जो होती है वो होती है बिट। क्या होती है बेटा? Bit. Bit is the smallest unit of memory, जिसका मतलब या तो एक ज़ीरो होगा या तो एक वन होगा, सही है बच्चों। फॉर एग्जांपल मैं आपसे कहता हूँ सबसे छोटा यूनिट ऑफ मेमोरी क्या है, कंप्यूटर की मेमोरी को मेजर करने का सबसे छोटा क्या है बेटा? Bit. Bit is the smallest memory, ठीक है। Bit is the smallest memory which contains zeros and one, है ना, विच कंटेन्स या तो ज़ीरो या तो वन। बिट के बाद जो सेकंड आता है ना आपके पास, वो आता है निबल। क्या आता है बच्चों? निबल। आइए मैं जूम कर देता हूँ। बच्चों बिट के बाद जो सेकंड आएगा वो आएगा N I double B L E, इसको ऐसे भी कहते हैं और इसको N Y double B L E भी कहते हैं, ठीक है। अच्छा, सबसे छोटा बिट होता है, बिट के बाद कौन आता है? निबल। बच्चों निबल का मतलब क्या होता है? निबल कंटेन फोर बिट्स, ठीक है। निबल के अंदर फोर बाइनरी बिट्स आते हैं, लाइक ज़ीरो ज़ीरो वन वन एक निबल होगा, लाइक ज़ीरो ज़ीरो वन वन क्या होगा? एक निबल, सही है भाई बच्चों। नंबर थ्री, नंबर थ्री, यहाँ से कंप्यूटर की मेमोरी मेजर करना स्टार्ट होती है। सही है। इससे पहले वाले दोनों इतने छोटे होते हैं, बिट इतना छोटा होता है जो मेजर नहीं होता, निबल इतना छोटा होता है कि मेजर नहीं होता। मेजर का मतलब वो उसको इतना छोटा होता है कि वो कंप्यूटर मेमोरी उसको मेजर नहीं कर पाती। कंप्यूटर मेमोरी जो मेजर करती है वो बाइट से स्टार्ट करती है, B Y T E. Byte is the smallest unit of memory, और बाइट के अंदर आठ बिट्स आते हैं। बाइट में कितने बिट्स आते हैं बेटा? आठ बिट्स। आठ बिट्स का मतलब ज़ीरो ज़ीरो वन वन, ये तो चार हुए, और ज़ीरो ज़ीरो वन वन या इसके अलावा कुछ और भी हो सकता है। आठ बिट्स का मतलब वन बाइट, और एक बाइट में दो निबल भी आ सकते हैं, ये भी बिल्कुल आसान है, है ना भाई। एक बाइट में दो निबल भी आ सकते हैं, ये भी हो गया बच्चों। बाइट के बाद अब क्योंकि अब नए सिलेबस में कुछ अपडेट हुई है, आइए मैं आपको बताता हूँ कि बाइट के बाद कहानी थोड़ी सी डिफरेंट हो गई है। क्या हो गई? आइए भाई, बाइट के बाद उन्होंने कहा कि भाई आप अब क्या करें, आप दो अलग-अलग कैटेगरीज में चले जाएं। पहली कैटेगरी का नाम है बाइनरी प्रीफिक्स और दूसरी कैटेगरी का नाम है डेनरी प्रीफिक्स। प्रीफिक्स प्रीफिक्स क्या होता है? नाम देने का तरीके को बोलते हैं प्रीफिक्स। आइए तो यहाँ पर अब बाइट के बाद हम क्योंकि स्मॉल से लार्ज में जा रहे हैं, we have a binary prefix. हमारे पास बाइनरी के प्रीफिक्स भी होंगे और एक तरफ डेनरी के प्रीफिक्स होंगे। बाइनरी प्रीफिक्स और डेनरी प्रीफिक्स, ये दो कैटेगरी हो गई हैं। सही है। बाइट के बाद वी हैव बाइनरी प्रीफिक्स और डेनरी प्रीफिक्स। अब बाइनरी प्रीफिक्स क्या होगा ये भी ज़रा सुनिए भाई। बाइनरी के अंदर हमेशा टू की पावर में काम हो रहा होगा। किस में काम हो रहा होगा? टू की बेस में। और डेनरी में हमेशा किसकी बेस में काम होगा? टेन की। ये बात तो क्लियर है ना? बिल्कुल। बाइनरी में हमेशा बेस होगी टू और डेनरी में हमेशा बेस होगी क्या? टेन। Got it? आइए बच्चों याद रखें, जब बाइनरी प्रीफिक्स होगा ना तुम्हारे पास, तो तुम हमेशा टू की पावर में काम करोगे, टू की बेस में काम करोगे, टू की बेस में काम करोगे, टू की बेस में। टू की बेस क्यों? क्योंकि बाइनरी के अंदर दो नंबर होते हैं, या तो ज़ीरो या तो वन। इसी तरीके से जब डेनरी होगा तो डेनरी में आप टेन की बेस पे काम करोगे, ठीक है, ये टेन की बेस हो गई। बच्चों बाइनरी में मैं आपको शॉर्ट में लिखवाऊँ, बाइनरी में जो तुम्हारे पास डिफरेंस होगा ना पावर के दरमियान, वो होगा टू की पावर टेन का डिफरेंस, ठीक है। और डेनरी में जो डिफरेंस होगा, डिफरेंस क्या है अभी हम आपको बताएंगे, वो होगा टेन की पावर थ्री का। कैसे, आइए अभी आपको बताते हैं। आइए बच्चों, बाइनरी में जो पहला नाम होगा वो होगा टू की पावर टेन। बच्चों टू की पावर टेन का मतलब क्या होगा यहाँ पर? टू की पावर टेन का मतलब होता है कीबी बाइट, के आई बी आई कीबी बाइट, ठीक है। और same goes with denary prefix. Denary prefix में टेन की पावर थ्री, टेन की पावर थ्री को हम कीबी नहीं बोलेंगे, हम बोलेंगे किलो बाइट। क्या बोलेंगे बेटा? किलो बाइट। तो ये जो बाइनरी प्रीफिक्स ऐड हुआ है ना, ये इस साल ऐड हुआ है, पहले नहीं था। पहले हम सिर्फ और सिर्फ किलो बाइट पढ़ते थे। गॉट इट? चलो बच्चों, किलो के बाद आता है मेगा। किलो के बाद क्या आता है? मेगा। अब मेगा में मैंने बोला, देखिएगा इधर, मैंने कहा टू की पावर टेन है तो यहाँ पर डिफरेंस कितना आएगा, मैं लिखवा चुका हूँ टू की पावर टेन का। बच्चों टू की पावर टेन और टू की पावर टेन कितना हो जाएगा? टू की पावर ट्वेंटी। तो टू की पावर ट्वेंटी कहलाता है मीबी बाइट। क्या कहलाएगा बेटा? मीबी बाइट, ठीक है। इसको शॉर्ट में के कैपिटल आई और ये बी लिखते हैं, इसको शॉर्ट में एम स्मॉल आई और बी लिखते हैं, ठीक हो गया बच्चों। यहाँ पर आइएगा, किलो बाइट के बाद टेन की पावर थ्री को और ऐड करो तो कितना बन जाएगा? टेन की पावर सिक्स। टेन की power six is called mega byte, ठीक हो गया बच्चों। इसको हम के बी लिखते हैं, रिप्रेजेंट करते हैं के बी के नाम से, इसको रिप्रेजेंट करते हैं एम बी के नाम से। गॉट इट बच्चों। नेक्स्ट आपके पास किलो बाइट, मेगा बाइट, टू की पावर थर्टी एंड टू की पावर फोर्टी, टेन टेन का डिफरेंस है। Kibi byte, mebi byte, G B byte, spelling देख लीजिएगा, स्पेलिंग आई थिंक यही होगी, और जी आई बी, ठीक है, ये शायद एम आई होगा, हाँ मीबी बाइट, ठीक है। और यहाँ पर टेन की पावर थ्री और ऐड करो तो टेन की पावर नाइन बन गया, नाइन का मतलब होगा गीगा बाइट, सही है, गीगा बाइट जी बी, सही है। अब यहाँ पर कहलाएगा टेराबाइट, यानी कि T B byte, T I B I T B byte, ठीक हो गया, टी आई बी। और यहाँ पर नॉर्मल कहलाएगा टेन की पावर ट्वेल्व को टेराबाइट। गॉट इट बच्चों। तो बेसिकली आपने सबसे स्मॉल से सबसे लार्जेस्ट यूनिट के लिए जब गए तो सबसे छोटा यूनिट आपको मिला बिट। बिट का मतलब या तो ज़ीरो होगा या तो वन होगा। बिट के बाद आपको निबल मिला, निबल के बाद आपको बाइट मिला, बाइट के बाद आप दो सिस्टम में जा सकते हैं, या तो बाइनरी प्रीफिक्स में जाएंगे, टू की पावर टेन को बोलेंगे के बी बाइट, टू की पावर टेन ट्वेंटी को बोलेंगे मीबी बाइट, टू की पावर थर्टी को जी बी बाइट, टू की पावर फोर्टी को टी बी बाइट। इसी तरीके से जब आप डेनरी प्रीफिक्स में गए तो डेनरी प्रीफिक्स में टेन की पावर थ्री को किलो बाइट, टेन की पावर सिक्स को मेगा बाइट, टेन की पावर नाइन को गीगा बाइट और टेन की पावर ट्वेल्व को टेरा बाइट। Got it? तो ये सारे आपके यूनिट्स ऑफ मेमोरी हैं, यूनिट्स ऑफ मेमोरी हैं या कंप्यूटर को मेमोरी को मेजर करने के यूनिट्स हैं। सही है बच्चों। गीगाबाइट के बाद टेराबाइट, टेराबाइट के बाद और भी होता है पेटाबाइट, तो आप चाहो तो पेटाबाइट के बारे में भी लिख सकते हो यहाँ पर, पेटाबाइट। ठीक हो गया। अच्छा, इनके अलावा भी आप पेटाबाइट भी आता है यहाँ पर और आप उसको लिखोगे, लेकिन इतना बड़ा आपका सवाल कभी भी नहीं आएगा। अब बच्चों कोई अगर आपसे बोले कि भाई सबसे छोटा यूनिट क्या है तो आप बोलोगे बिट है, सबसे बड़ा यूनिट क्या है तो आप बोलोगे टेराबाइट या टीबी बाइट। ठीक है, टेराबाइट भी आता है, पेटाबाइट भी आता है। ठीक है, अच्छा काम की बात क्या है वो ज़रा सुने। काम की बात यह है कि बच्चों जब भी तुम स्मॉल से लार्ज में जाते हो ना, मैं यहाँ लिख देता हूँ छोटा सा करके ताकि आपको याद रहे बड़ा, एक एक्रोनियम होता है S L D. S L D का मतलब क्या है? जब मैं छोटा था जब मैंने ये बनाया था एस एल डी, ज़रा बता दूँ। एस एल डी का मतलब होता है जब भी तुम स्मॉल यूनिट से लार्ज यूनिट में जाओगे तो तुम्हें क्या करना होगा, डिवाइड करना होगा, है ना भाई। कैसा एक्रोनियम बनाया, स्मॉल यूनिट से लार्ज में जाओगे तो क्या करोगे, डिवाइड, और जब लार्ज से स्मॉल में जाओगे तो तुम क्या करोगे बच्चों, मल्टीप्लाई। Got it? तो भाई स्मॉल से लार्ज में डिवाइड और लार्ज से स्मॉल में क्या करेंगे आप, मल्टीप्लाई। सही है, ठीक है। तो ये वाला एक्रोनियम क्या बना, ये बन गया एस एल डी और ये बन गया एल एस एम। ये क्या बन गया बच्चों, एल एस एम। ठीक है, तो दो एक्रोनियम बन गए, एस एल डी और एल एस एम। इसको ऐसे याद कर लें। अब मैं आपको बोलूँगा कि डिवाइड या मल्टीप्लाई होता किससे, भाई डिफरेंस से होता है। कैसे बच्चों, बिट से बाइट में जाना है तो वी हैव टू डिवाइड, क्योंकि स्मॉल यूनिट से लार्ज यूनिट में जा रहे हैं। जब स्मॉल यूनिट से लार्ज यूनिट में जाएंगे तो हम क्या करेंगे, डिवाइड कर देंगे। किससे बेटा, डिफरेंस है एट से। किससे बेटा, डिफरेंस कितना है, एट। तो ये भी मैं यहाँ लिख देता हूँ। जब ऊपर से नीचे जाते हो ना, जब ऊपर वाले सारे यूनिट से नीचे वाले यूनिट्स में जा रहे हो तो तुम डिवाइड करोगे। ऐसे याद कर लो, दो तरीके होते हैं याद करने के, या तो एस एल डी वाले मेथड से याद करो या ऐसे कर लो कि भाई जब आप ऊपर से नीचे जा रहे हो तो तुम क्या करोगे, डिवाइड करोगे, और जब नीचे से ऊपर जाओगे तो क्या करोगे बच्चों, मल्टीप्लाई करोगे। अब मर्जी है आपकी। तो आइए मैं आपको बता दूँ, जब तुम ऊपर से नीचे जा रहे होगे तो मल्टीप्लाई करोगे, सॉरी डिवाइड करोगे, अभी तो कराया। जब ऊपर से नीचे जाओगे तो क्या करोगे, यानी कि स्मॉल से लार्ज यूनिट में जाओगे तो डिवाइड करोगे, और जब नीचे से ऊपर जाओगे तो तुम क्या करोगे बच्चों, मल्टीप्लाई। गॉट इट, सही है। इसकी एग्जाम्पल भी ज़रा दिखाते हैं आपको बच्चों। अगर मैं आपको बोलता हूँ From bit to byte, अगर बिट से बाइट में जाना है तो तुम क्या करोगे? तो तुम बोलोगे सर बिट से बाइट में जाना है तो बिट का मतलब बिट और बाइट के दरमियान आठ का डिफरेंस है। जब मैं ऊपर से नीचे जाता हूँ या स्मॉल से लार्ज में जाता हूँ तो डिवाइड करता हूँ। तो आप इसका आंसर लिखेंगे क्या? डिवाइड बाय एट। क्या आंसर लिखेंगे? Divide by eight. सेम उल्टा कर दूं, अगर बाइट से बिट में जाना है तो मल्टीप्लाइड बाय कितना बेटा? एट। ठीक है, गॉट इट। बच्चों अगर बाइट से कीबी बाइट में जाना है, बाइट से किस में जाना है? कीबी बाइट। मैं लिखता हूँ यहाँ पर from byte to KB byte, K I B लिखता हूँ। बच्चों बाइट से कीबी बाइट में जाना है, इधर देखो बाइट से कीबी बाइट में जाना है तो we have to divide by two की पावर टेन। सही है, तो हम इसको डिवाइड करेंगे क्योंकि स्मॉल से लार्ज में जाना है तो डिवाइड बाय टू की पावर टेन। सही है, कोई मसला तो नहीं है क्योंकि बेटा बाइट से कीबी बाइट में टू की पावर टेन तक का डिफरेंस है। और अगर मैं कहता कि यार बाइट से किलो बाइट में जाना है तो डिवाइड बाय टेन की पावर थ्री, है ना, डिवाइड बाय टेन की पावर थ्री। तो ये भी लिख देता हूँ from byte to kilo byte अगर जाना होगा, भाई किलो का मतलब है टेन की power three, so we have to divide, किससे डिवाइड करना है बेटा? टेन की पावर थ्री से। गॉट इट? कोई मसला तो नहीं है बच्चों? ये चीज़ें ज़रा देखिएगा बच्चों। अगर कीबी बाइट से टेराबाइट में जाना है, टीबी बाइट में जाना है, अच्छा अब आपके दिमाग में होगा कि सर ऐसा हो सकता है कि कीबी बाइट से मैं दूसरे सिस्टम में चले जाऊं। नहीं भाई, एक ही सिस्टम में रहेंगे, एक ही प्रीफिक्स में रहेंगे। अगर आप बाइनरी प्रीफिक्स में हैं तो बाइनरी प्रीफिक्स में रहेंगे, बाइनरी वाला डायनरी में नहीं जा सकता, डायनरी वाला बाइनरी में कन्वर्ट नहीं हो सकता। अच्छा मेरा आपसे सवाल है बच्चों, अगर कोई आपको बोले किलो बाइट से कन्वर्ट करना है टेराबाइट में, तो इनके दरमियान जो डिफरेंस होगा ना, कितना डिफरेंस है? देखो टेन की पावर थ्री, टेन की पावर सिक्स, यही है ना। अच्छा अगर मैं बोलूँगा तीन के बाद छः ऐड करूँ तो कितना होगा? तीन के बाद छः कितना होगा? नौ, तो वो तो गीगा बाइट में जाएगा, नहीं ना। तो टेन के बाद इनका डिफरेंस कितना है? ट्वेल्व का नहीं है, ट्वेल्व का नहीं है क्योंकि टेन की पावर थ्री से स्टार्ट हो रहा है। इनके दरमियान डिफरेंस है नाइन का। देखो यहाँ पे तीन का डिफरेंस आ गया, यहाँ पर तीन का डिफरेंस आ गया और यहाँ पर भी तीन का डिफरेंस आ गया, तो कितना है डिफरेंस है बेटा? नाइन का। अगर कोई आपको बोले किलो बाइट से टेराबाइट में जाना है तो आप बोलोगे सर डिवाइड कर दें किससे? टेन की पावर नाइन से, क्योंकि नाइन का डिफरेंस है यहाँ पे। समझ आ गई बात? अगर कोई आपको बोले कि टेराबाइट से किलो बाइट में जाना है तो आप बोलेंगे मल्टीप्लाई कर दें किससे बेटा, टेन की पावर नाइन से, ठीक है। सेम गोस विद दिस। आइएगा कीबी बाइट से मीबी बाइट में जाना है, डिवाइड बाय टू की पावर टेन, क्योंकि टू की पावर टेन का डिफरेंस है, इसको ज़रा समझें भाई। कीबी बाइट से मीबी बाइट में डिफरेंस है टू की पावर टेन का, तो we have to divide by two की पावर टेन, सही है। मीबी बाइट से गीगा बाइट में जाना, we have to divide by difference कितना, टू की पावर टेन। जीबी बाइट से टीबी बाइट में जाना है, डिवाइड बाय टू की पावर टेन। अगर मैं बोलता हूँ कीबी बाइट से जीबी बाइट में जाना है तो आप बोलेंगे डिवाइड बाय टू की पावर ट्वेंटी। समझ आई बात। टीबी बाइट से मीबी बाइट में जाना है, मल्टीप्लाई होगा, है ना, किससे बेटा, टू की पावर कितना डिफरेंस है, ट्वेंटी का डिफरेंस है, है ना भाई, समझ आ रही है बात। कीबी बाइट से मीबी बाइट में जाना है, डिवाइड बाय कितना, टू की पावर टेन। सही है बच्चों। तो मुझे उम्मीद है कि आपको डिटेल में बातें समझ आ गई होंगी। बिट से बाइट में जाने के लिए डिवाइड बाय एट और बाइट से बिट में जाने के लिए मल्टीप्लाइड बाय एट, सही है। तो मुझे उम्मीद है कि आपको ये समझ आ गया होगा। ये सारी चीज़ें आपको मेरी बुक के पेज नंबर, अ, मुझे याद नहीं है, उसको देख लीजिएगा, वहाँ पे लिखिएगा ये सारी चीज़ें, इसका स्क्रीनशॉट ले लें, वीडियो को पॉज करके और ये पूरा लेक्चर कॉपी करें, ठीक। बच्चों एस एल डी का क्या मतलब है? एस एल डी स्मॉल से लार्ज में क्या होगा, डिवाइड होगा। और एल एस एम का मतलब क्या बताया कि लार्ज से स्मॉल में मल्टीप्लाई होगा, या ऊपर से नीचे जाओगे तो डिवाइड होगा, नीचे से ऊपर जाओगे तो क्या होगा, मल्टीप्लाई होगा। सही है भाई। बच्चों अब मैं एक वर्ड आपको लिखवाता हूँ, मुझे बताना, कोई अगर आपको बोले कि किलो बाइट के अंदर, किलो बाइट के अंदर कितने बाइट होते हैं, तो आप बोलेंगे सर किलो बाइट के अंदर तो टेन की पावर थ्री। बच्चों टेन की पावर थ्री का एक्चुअल मतलब थाउजेंड होता है, हाँ इसको ज़रा गौर से समझिएगा भाई। टेन की पावर थ्री का एक्चुअल मतलब तो थाउजेंड है ना। तो अगर आपसे कोई बोले किलो बाइट में कितने बाइट हैं, आप बोलेंगे थाउजेंड बाइट या टेन की पावर थ्री बाइट, है ना भाई। और अगर आपसे कोई बोले कि भाई कीबी बाइट का क्या मतलब है, के आई बी आई, तो आप बोलेंगे कि सर कीबी बाइट का मतलब होता है टू की पावर टेन। टू की पावर टेन का एक्चुअल मतलब पता है कितना है आपको? इसका मतलब जब आप कैलकुलेटर में वैल्यू डालेंगे इट इज़ थाउजेंड के साथ twenty four bit extra, byte extra. तो टू की पावर टेन का मतलब होता है वन ज़ीरो टू फोर। नाउ कोई अगर आपसे बोले कि भाई कीबी बाइट में कितना होता है, तो आप बोलेंगे टू की पावर टेन या वन ज़ीरो टू फोर बाइट। ठीक है, ये ज़रा गौर से समझिएगा बातों को, ये ज़रा याद करें। किलो का मतलब थाउजेंड होता है और कीबी का मतलब होता है thousand and twenty four bit extra, thousand and twenty four bit byte extra. Got it बच्चों? चलें, तो ये चीज़ हमने यहाँ पे देख ली है, बड़ी इंपॉर्टेंट थी। आइए मैं इससे सवाल ज़रा आपको दिखाता हूँ।
देखें वही सब बातें लिखी हुई हैं। बिट का मतलब ये होता है, बाइट, निबल का मतलब चार, बाइट का मतलब ये, ये वही सब बातें लिखी हुई हैं। आइए ये भी वही सब लिखे हुए हैं, ज़रा देख लें जो मैंने आपको पढ़ाया कि भाई डेसिमल प्रीफिक्स के अंदर टेन होता है, किलो बाइट, मेगा बाइट, गीगा बाइट और टेरा बाइट, सही है। और बाइनरी के अंदर K B byte, mebi byte, G B byte और टी बी बाइट। नीचे से ऊपर जाने के लिए मल्टीप्लाई पढ़ा चुका हूँ, ऊपर से नीचे आने के लिए डिवाइड पढ़ा चुका हूँ। स्मॉल से लार्ज जब करेंगे तो डिवाइड करेंगे, लार्ज से स्मॉल में मल्टीप्लाई करेंगे, ठीक हो गया बच्चों। ये भी आपको पढ़ाया कि किलो का मतलब थाउजेंड होता है, कीबी का मतलब क्या होता है वन ज़ीरो टू फोर, ठीक है बच्चों। आइएगा, ऐसे सवाल मैंने एग्जाम में दिए थे बच्चों को, ऐसे सवाल एग्जाम में आ सकते हैं, बहुत बेसिक सवाल है। लिखा हुआ है कि eight thousand byte, sorry bit लिखा हुआ है, बिट एट थाउजेंड बिट है यहाँ। अब बिट से बाइट में जाना है तो ऑब्वियस सी बात है हम क्या करेंगे बच्चों, भाई बिट से बाइट में जाने के लिए हम डिवाइड करते हैं ना, पढ़ा चुका हूँ ये सब डिटेल में। डिवाइड बाय क्या करेंगे एट, जैसे डिवाइड बाय एट किया, एट वन ज़ा एट, एट थाउजेंड ज़ा दिस, तो थाउजेंड बाइट आ गया, ठीक है। Same goes with this, two zero four eight K B byte का सवाल है, आपको कन्वर्ट करना है मीबी बाइट। बच्चों कीबी बाइट से मीबी बाइट में जाने के लिए डिवाइड बाइट कितना होता है, टू की पावर टेन। जब आप टू की पावर टेन को आप बोलते हैं वन ज़ीरो टू फोर, तो इस सवाल को टू ज़ीरो फोर एट को डिवाइड कर दिया वन ज़ीरो टू फोर से, your answer is two mebi byte, सही है। आइए अगला सवाल भी देखें बेटा, ऐसा सवाल एग्जाम में आया था और आप इसको देखिएगा क्योंकि ये नया नया एड ऑन हुआ है ना इस साल। तो हमने क्या करा, हमने आपको कहीं और से ये सवाल निकाल के आपको, आपको करवा रहे हैं। कीबी बाइट का सवाल कैसा है, कह रहे हैं कि भाई वन डिफरेंस बताएं कीबी बाइट। मैंने बोला भाई कीबी बाइट का मतलब होता है KB byte is a unit of memory which contains two की पावर टेन या वन ज़ीरो टू फोर बाइट, पूरी अंग्रेजी में आंसर लिखना होगा। और kilo byte is a unit of memory which contains thousand या टेन की पावर थ्री बाइट। Got it. अच्छा, फिर आगे ये भी लिखा हुआ है give the number of byte, कितने नंबर ऑफ बाइट आएंगे किसमें बेटा, मीबी बाइट में। तो भाई मीबी बाइट का मतलब टू की पावर ट्वेंटी बाइट आएंगे, ठीक है बच्चों। एंड इसके बाद हमारे ये बाइनरी एडिशन का सवाल है, वीडियो को पॉज करके आप बाइनरी एडिशन का ये सवाल भी देख सकते हैं। बाइनरी एडिशन की वीडियो मैं ऑलरेडी डाल चुका हूँ, इसी प्लेलिस्ट के अंदर आप पहले बाइनरी एडिशन देखिएगा, उसके बाद ये बाइनरी एडिशन का कर दीजिएगा। बाइनरी एडिशन में जो एरर आता है वो ओवरफ्लो होता है बच्चों। उसके बाद ये बाइनरी सब्ट्रैक्शन का सवाल है, सब्ट्रैक्शन की वीडियो देख के सब्ट्रैक्शन का इस वीडियो की स्क्रीन को आराम से पॉज करके और ये पूरा मेरा आंसर देख लीजिएगा, सही है। तो भाई यूनिट्स ऑफ मेमोरी में आपको काफ़ी डिटेल के अंदर हमने चीज़ें बता भी दी, पास पेपर के सवाल भी करा दिए। बच्चों ये एक सवाल है, ठीक है, इस सवाल को अगर बोलते हैं तो मैं करा देता हूँ, मुझे कोई मसला नहीं है, लेकिन चलें ठीक है, आइए करते हैं। बच्चों ये मैच द फॉलोइंग था, सही। ये बेसिकली ए एस में सवाल आया था क्योंकि आपका पहली मर्तबा ओ लेवल्स के बच्चों का पहली मर्तबा एड ऑन हुआ है ना, तो मैं आपको कहीं ना कहीं से सवाल निकाल के दे रहा हूँ क्योंकि इसके पास से पर नहीं होंगे। आइए भाई, उसने मैच द फॉलोइंग दिया, उसने कहा कि भाई आठ बिट्स हैं। मैंने सबसे पहले कहा आठ बिट्स का मतलब वन बाइट, और वन बाइट में जाके इसको लिंक कर दिया। आठ बिट का मतलब इसको लिंक कर दो किससे बेटा, वन बाइट से कर दिया मैंने। नेक्स्ट है आपके पास एट हंड्रेड बिट्स। बच्चों eight hundred, eight thousand bits, bits में कभी भी बात नहीं करता, we have to divide by eight thousand को किससे डिवाइड किया, एट से। जैसी एट से कर दिया तो तुम्हारा आंसर आ गया वन थाउजेंड। वन थाउजेंड बाइट का मतलब किलो ना, टेन की पावर थ्री होता है ना ये, टेन की पावर थ्री बाइट का मतलब one kilo byte, that's it, आसान है बिल्कुल। चलें भाई, वन किलो बाइट, वन किलो बाइट का मतलब होता है, किलो का मतलब होता है टेन की पावर थ्री, और अगर कोई आपको बोलेगा थाउजेंड तो आप बोलोगे थाउजेंड का मतलब भी टेन की पावर थ्री। मैथ्स का सिंपल रूल है, क्या रूल है आइए बताते हैं। मैथ्स का सिंपल रूल है, अगर बेसिस सेम है तो पावर को ऐड कर दो, यही है ना। तो इसको आसान करते हैं भाई, वन थाउजेंड का मतलब होता है टेन की पावर थ्री, वन थाउजेंड का मतलब है टेन की पावर थ्री, और किलो का मतलब भी है टेन की पावर थ्री। बच्चों बेसिस सेम पावर ऐड करो तो टेन की पावर सिक्स हो जाएगा। हाँ, टेन की पावर सिक्स का मतलब वन मेगाबाइट, यही है। और वन मेगाबाइट में जाओ और जाके उसको लिंक कर दो, तो वन मेगाबाइट में मैं गया और जाके मैंने क्या कर दिया, लिंक कर दिया। Got it. Same goes with this one zero two four mebibyte. ओ भाई मेबी बाइट का मतलब क्या होता है, मेबी बाइट का मतलब क्या होता है जल्दी बताओ। किलो बाइट के बाद मेबी बाइट आता है, मेबी बाइट का एक्चुअल में मतलब होता है टू की पावर ट्वेंटी, और वन ज़ीरो टू फोर का मतलब होता है टू की पावर टेन। हाँ, तो basis same power at to की पावर थर्टी, टू की पावर थर्टी का मतलब वन जी बी बाइट। नहीं आई समझ में? आइए अभी करा देते हैं। One zero two four mebibyte. हाँ, तो भाई इसका मतलब टू की पावर टेन होता है, मीबी बाइट का मतलब टू की पावर ट्वेंटी होता है, याद है ना। बेसिस सेम पावर ऐड करो, टू की पावर कितना हो गया थर्टी, टू की पावर थर्टी क्या कहलाएगा बच्चों, kilo byte, megabyte, G B byte. ठीक है, one G B byte, got it. आइए वन जी बी बाइट में हमने इसको लिंक करा दिया, सही है ना, आसान है ये, वन जी बी बाइट में लिंक हो गया। नेक्स्ट आ गए भाई, वो कह रहा है eight one nine two bits किसके बराबर है। आओ मैं आपको बताता हूँ।
Eight one nine two bits को पहले तो मैंने बाइट में किया, डिवाइड बाई एट करके मेरा आंसर आ गया one zero two four byte. One zero two four byte से आपको खुद ही समझ आ गया वन ज़ीरो टू फोर का मतलब होता है के बी बाइट और वन के B byte is a right answer. Got it बच्चों? तो उम्मीद है कि आपको ये पूरा सवाल जो मई जून मई जून इक्कीस के अंदर ए एस के पेपर में आया था और आपको मैंने एडवांस सवाल भी करा दिया ताकि इसी इससे मुश्किल सवाल नहीं आ सकता। पाँच मार्क्स का ये सवाल था, इसमें ये कंफ्यूज करने के लिए दिए हुए थे। इसका स्क्रीनशॉट ले लें, बिल्कुल डिफ़िकल्ट और बड़ा अच्छा सवाल था। मुझे उम्मीद है कि आपको पूरा कंप्यूटर की मेमोरी को मेजर करने का जो मैंने ये लेक्चर दिया है, पूरा लेक्चर आपको समझ आ गया होगा। Thank you very much. अल्लाह हाफिज़, फ़ी अमान।